ओकी तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हाउ तो इंप्रोब म्यूजिकल्टी इन डांसिंग और कैसे तुम सही तरीके से डांसिंग में म्यूजिकल्टी को चीप और इंप्रोब कर सकते हो but before talking about that let's know what exactly musicality is so musicality exactly होता क्या है musicality जब वे की कैसे dancer music को अपनी body और movement से express करते है और music को technically कैसे समझते है कैसे एक dancer music को सुनते है, interpret करते है और उस music पर dance perform करते है different dancer musicality को use कर के music को different तरीके से demonstrate करते है वो अपने dancer style, अपने choreography style, अपने experience के basis पर music को समझते है और उसे interpret करते है by the form of dancing और एक dancer के लिए musicality काफी important है if you are a good dancer but with lack of music sense ये तुमारे dancing को काफी ज़्यादा effect करेगी for example अगर हम दो dancers को देखे, same music पर dance करते हुए जिसमें एक ऐसा dancer है जो musical correct नहीं है बट एक ऐसा dancer है जो की musical correct है उसके पास dancing और musicality की knowledge है तो तुम ये देखोगी कि जो dancer जो musical correct नहीं है जिसके पास musicality की knowledge नहीं है उसकी dancing तुमें disconnect लगेगी तुम उसके emotion से, उसके expression से connect नहीं कर पाऊगे बट at the same time जो dancer musical correct होगा, उसके dancing, उसके moves, उसके emotion से तुम connect कर पाऊगे और उसने music पर कहाँ पर कौन से beats पर कौन से rhythm पर कोड़ोगरफी की है तुम वो भी समझ पाऊगे और उसे visualize कर पाऊगे अब हम बात करते हैं कि dancer musicality को अपने dancing में कैसे use करते हैं बट उससे पहले मैं answer करना चाहूँगो तुम्हारे एक question जो तुम लोग मुझे काफी time से पूछते वो आ रहे हो क्योंकि मैंने एक previous वीडियो में बताया था कि अभी के time में एक dancer के लिए उनका overall look काफी ज़्यादा matter करता है as artists उनकी खुटके एक अलगड identity create करने में scrub and cleanse जिसके अंदर है walnut pink clay and rose जो की helpful है तुमारे skin को brighting and smoothing करने के लिए इसकी packaging भी काफी अच्छी है और यह complete natural product है और अगर तुम चाहते हो तुमारे skin healthy हो वो glow करे तो तुम उसके लिए use कर सकते हो जिस exfoliated face and body scrub इसके अंदर है coffee walnut coconut oil and rock salt जो की remove करते dead skin साथ ही साथ मोच detan और polish करते है तुमारे skin को और तुम यह sea glow face wash भी यूज कर सकते हो for regular use जिसके अंदर है vitamin c sandalwood honey coffee neem and lemon जो की help करते है टेक्सेस oil control में anti acne में detan brighten and smoothing your skin में और most important यह good है सारी skin type के लिए and the next product is this Glosson face and body butter lotion इसके अंदर है DIY and cocoa butter जो की help करते है तुम्हारे skin को damage repair होने में अगर तुम्हारे skin damage है तो यह help करे गिए उसे naturally repair करने में deep moisturize करने में और माइज skin को glowing and brightening बनाने में and the last and my favorite product सकते है इस निको लिफ्स जो की वह करता है जो लिफ्स क्रिम बाम अगर आप nicotine consume करते हो और आपके लिफ्स दार्क हो रहे है तो आप इस निको लिफ्स को यूज कर सकते हो आपको सिंपली से अपने लिफ्स पर अपलाई करना है बट problem यह कि इन्हें marketing नहीं आती है क्योंकि यह अपने पैसे अपने product की quality पे लगाते है मैंने इन्हें खुदी reach out किया था इनके product के बारे में क्योंकि मैंने इनके product को 6-7 मैंने से यूज कर रहा हूं product में वह बात होते है कि लोग इसे यूज करते है और वो लोगों के लिए useful होता है तो अगर आप इनके product को purchase और यूज करना चाहते हो तो आप इनके websites इनके product को purchase कर सकते हो आपको नीचे description में इनके website का link मिल जाएगा तो जाओ product को purchase करो उसे यूज करो और इस company को support करो now back to video musicalty को सही तरीके से यूज करने के लिए तुम्हें उस music को song को अच्छा से सुनना होगा देन उस music के tempo के according, rhythm के according और bits के according तुम्हें हमने steps hook करने होगी और एक बहतरीन choreography करनी होगी और उसके लिए तुम्हारा और music की अच्छी समझ भी होनी चाहिए साथी साथ तुम्हें कुछ time भी देना होगा जितना तुम्हारा experience build-up होगा उतनी अच्छी musicalty sense build-up होगी also एक चीज़ जो matter करती है वह matter करती है musicalty और अच्छी dancing में वह बॉड़ी टेक्च्चुर और music counts तो इसके बारे में हम इस वीडियो के second part में detail में बात कर रहे होगे तो इस वीडियो को तुम miss मत करना और इस चैनल पर अगर तुम पहली बार आये हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि उस second part की भी notification तुम्हें मिल जाए